हेलो गुड मॉर्णिंग हेवरीबडी आप सभी का आपके यूट्यूब चनल गौतम अस्टेडी एड़ा पे बहुत बहुत स्वागत हैं तो दोस्तों आज तारीक है 7 अगस 2020 तो चलिए 7 अगस 2020 से जितने भी नए करेंट अफेस के कोश्चन बनते है देख लेते हैं अगर आपको इस पीडियो का पीडियाप चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडियाप का लिंक दिया होगा वहाँ जागर के आप पीडियाप को डाउनलोड कर सकते हैं चलिए कोश्चन नबर 1 से स्टार्ट करते हैं हाली में जम्मु कस्मीर क नया उपराजिपाल न्यूक्त किया गया है और इनसे जो पहले थे वह गिरिश्चINDर मुर्मू थे दोस्तो चलिए महत्त्पुन पॉण्ट जान लेते हैं मनोस सिन्हा को जे-ंड के यानि जम्मु कस्मीर का उपराजिपाल न्यूक्त किया गया वह गिरिश्चद्र के गाजिपूर संसदिय छेत्र का लोकसभा में तीन बार परतिनीधित्व किया उन्होंने संचार मंतरी और रेल राज्य मंतरी के रूप में भी कार किया जम्मु कस्मीर राज को जम्मु और कस्मीर पुनरगठन अधिनियम 2019 द्वारा 31 जनवरी 2019 को जम्मु कस्मीर केंसासित परदेश में बदल दिया गया आईए उप्सन की बात कर लेते हैं ग्रिश चैनलर मुर्मु तो जम्मु कस्मीर के पुर्व राजिपाल थे मनोज सिनह से पहले और अनिल बैजल जो है ये दिल्ली के उप राजिपाल है और राजिब महर्सी जो है दोस्तों ये कंट्रोलर अ आपका एंसर जाएगा ओप्सन सी 15.46 मिलियन डॉलर भारत ने दिया है भारत यूनाइटेड नेशन विकास साजेदारी कोस में चलिए महतपुनपंट जान लेते हैं तो भारत ने सभी सतत विकास लच्छियों में विकास सील राष्ट्रों की सहायता की अपनी परतिबधता के तहत भारत यूनाइटेड नेशन विकास साजेदारी कोस में 46 मिलियन डॉलर का योगदान दिया एहां होना चाहिए दोस्तों 15.46 मिलियन 15.46 मिलियन में से 6 मिलियन डॉलर सभी विकास सिल देशों की समगर निधी में जाएगा और 9.46 मिलियन डॉलर राष्ट मंडल देशों के लिए है इस कोस का परबंधन United Nations Office for South-South Cooperation UNOSSC द्वारा किया जाता है और 2017 में संजुक्त राष्ट परनाली के तहत कर्यानवित है चलिए आगला कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमबर तीसरा है हाली में किस राष्ट सरकार ने तेंदू पत्ता संग्राहकों के लिए समाजिक सुरच्छा योजना शुरू किया है तो आपका एंसल जागा उप्शन A. 36 गड़ तेंदू पत्ता संग्राहकों के लिए समाजिक सुरच्छा योजना शुरू किया है आईए महत्पुनपन जा लेते हैं 36 गड़ के मुख मंत्री भूपेस बग्यल ने राज में तेंदू पत्ता संग्राहकों के लिए एक समाजिक सुरच्छा योजना सहीद महेंद्र कर्म तेंदू पत्ता संग्र समाज सुरच्छा योजना शुरू की है तेंदू के पत्ते बीडी बनाने के लिए इस्तिमाल होने वाले पत्ती लपेटी हुई सिगरेट वनस्पतियों द्वारा एकत्र की जाती है और उनसे राज सरकार द्वारा खरीदी जाती है कॉंग्रेस नेता महेंद कर्मा ने कॉंग्रेस नेता महेंद कर्मा के नाम पर बनाई गई इस योजना का उद्गाटन उनकी जहनती के अबसर पर किया गया था अब आया यहां 36 गड़ का बात आया है ना तो 36 के बारे मैं आपको बता देता हूं यह आपके सामने आएगा 36 गड़ जिसका राजधानी है नया रायपूर अब इसे अटल नगर के नाम से जाना जाता है अगर आपको नेम चेंज से भी वीडियो देखना है तो मेरी डिस्क्र मंत्री है बोपेश भगेल राजपाल है अनुसुया उइकेर और उचन्याले है बिलासपूर में जीलो की संख्या 16 है बिधान सभा सबसेदर सिक संख्या 90 है लोक सबसेदर संख्या 11 और राज सबसेदर संख्या 5 है राश्टे उद्यान है कुटरु जोकी बस्तर में है पहले मुखमंत्री थे अजीत जोगी जिनका हाली में निधन हो गया है और 36 गड़ को धान का कटोरा भी कहा जाता है 36 गड़ से होकर के करक रेखा भी गुजरता है और यसे तो जो करक रेखा जो है वो भारत के कुल आठ राज जो करके गुजरता है वो है आपका पस्चिम बंगाल जारकंड मद्यपरदेश राजस्थान गुजरात 36 गड़ तिरपूरा और मिजोरम और हाली में 36 गड़ ने लाग की खेती को अब क्रिसी का दरजा दिया है अब आईए ओप्सन की बात कर लेते हैं तो ओप्सन में है उडिसा तो उडिसा जिसका राधानी है बोबनेसवर मुखमात्री है नविन पटनाट गवर्नर है गनेसी लाल और जीलोक संख्या 30 है एक है KR님이 आय 28 गड़ उडिसा और गड़ेह को भारत के मप भी देख लेते हैं यह आपके सामने आँ भारत का महप और यह देखने दोस्तों आपके सामने है 36 गढ आईए गोवा देख लेते हैं ये देखिए चेथफल्त के दिरिष्ट्री से सबसे छोटा राज है भारत का गोवा जोकि महराष्ट के साथ और करनाटक के साथ अपना सीमा बनाता है और गोवा से जो है वो अरब-सागर भी नीचे सीमा बनाता है दोस्तों अब चलिए पंजाब देख लेते हैं ये देखिए आपके सामने हैं पंजाब जो कि पाकिस्तान के साथ अपना सीम बनाता है राजस्थान के साथ हरियाना के साथ हिमाचर परदेश के साथ और जम्मू कस्मीर के साथ दोस्तों आईए अगला कोस्चन देखते हैं Question number 4 है, हाली में जारी हुरून Global Unicorns 2020 सुची में भारत कितने अस्थान पर पहुंचा है? तो आपका answer दाएका option D, चवथा, दोस्तों भारत का जो rank है वह है चवथा हुरून Global Unicorns 2020 सुची में हैं, चलिए इसके बारे महत्पुनपन जान लेते हैं, हुरून Research Institute ने हुरून Global Unicorns 2020 जारी की, 2000 के दसक में अस्थापित और अभी तक सरजनिक विनीमय में गैर सुचना, गैर सुची बद दुनिया के बिलियन डॉलर टेक अस्टार्टप की वैस्विक रैंकिंग है, दुनिया में 29 देसों के 586 यूनिकॉर्ण को रैंक भारत 73.2 बिलियन डॉलर के 21 यूनिकॉर्ण सहित 2020 में 24 अस्थान पर रहा, जो 2019 में 3 अस्थान पर था, उस्तम मुल्य यूनिकॉर्ण भारत पेटियम सुची में यूएस सबसे उपर फिर चीन और ब्रिटेन, अब बहु मुल्य यूनिकॉर्ण में आंट ग्रूप है, दोस्तों सबसे बहु मुल्य यूनिकॉर्ण है आंट और दोस्तों भारत का पेटियम है, जो कि चौथे नंबर पर है, और सुची में यूएस सबसे उपर है, और दूसरे अस्थान पर है चीन और तिसरे अस्थान पर है ब्रिटेन, और चौथे अस्थान पर तो अपना भारत है दोस्तों, आए नेस्ट कोशन देख रहे हैं, को सेवी के अध्यच के रुप में उनके कारिकाल को कितने महीने तक बढ़ा दिया गया है तो आपका एंसर हो जाएगा दोस्तों ओप्षन B 18 महीने 18 महीने यानि डेड़ साल का इनके कारिकाल को बढ़ा दिया गया है अजय त्यागी जो कि हमारे सेवी के Security and Exchange Board of India के अध्यच यानि परसिडेंट थे चेर्मेन थे दोस्तों ये आपके सामने हैं अजय त्यागी चलिए महत्पुन पांट जान लेते हैं एक कार्मिक मंत्राले अनुसार एक कार्मिक मंत्राले के अनुसार अजय त्यागी को बजार नियामक सेवी के अध्यच के रूप में 18 महीने का विस्तार दिया गया है परधार मंत्री नैन मोदी जी की अध्यचता वाली मंत्री मंडल की न्यूपती समीती ने 18 सितंबर से त्यागी के कारेकाल को 1 सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2022 तक बढ़ाने की मंजूरी दे दी है अब आए यहां सेवी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं तो दोस्तों इसका फुल्फाम होता है स्थापना की अगा था 12 अपरील 1992 को और हेटकोर्टर है मुंबई महराष्टरा में और चेर में है अजाई त्यागी तो दोस्तों अगर आप लोग को मेरे वीडियो अच्छा लग रहार कोश्चन पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को जाज़ादा सेर और लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं मिलेगा चेप्टर बाइस टोपिक बाइस जागर के मेरे चैनल पे देख सकते हैं आए नेश्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नंबर छठा है हाल ही में जारी रो ए हिस्ट्री ओफ इंडियाज कोवर्ट ओप्रेशन्स नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है तो आपका एंसर हो जाएगा ओप्शन ए सतीस यादव सतीस यादव के द्वारा लिखा गया है RAW A History of India's Covert Operations नामक पुस्तक खोजी पत्रकार और लेखक 37 यादव ने लिखी है एक नई किताब में भारत की बाहरी जासुसी Agency Research and Analysis Wing RAW द्वारा किये गए विर्तापुर्ण कार संचालन में एक जलक मिलती है और इस तरह गुप्ट समाज की ग्रे दिवारों के पीछे वास्तव में जो कुछ भी होता है उसका एक मनुरंजक वर्नन करता है अब चलिए दोस्तों यहां RAW का बाता है तो RAW के बारे मैं आपको बाता देता हूँ तो दोस्तों RAW जिसका फूर्फम होता है Research and Analysis Wing और इसके चियर्मेन है वर्तमान समय में सामन्त गोयल और RAW का Headquarter है दोस्तों नई दिल्ली में और अस्थापना किया गया था 21 सितंबर 1968 को याद रखेगा एक्जाम में पूछा जाता है और पिछली बार रेलवेक एक्जाम में पूछा भी गया था और निरुपमा यादब कली कोश्चन चा दोस्तों विशेश कोर्ट टू बीन नामक पुस्तक लिखी है चलिए नेश्ट कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमबर साथवा है हाली में हिरोसीमा दिबस कब मनाया गया है तो आपका एंसर जाएका उप्शन C 6 अगस्त दोस्तों 6 अगस्त को हिरोसीमा दिबस मनाया गया है चलिए इसके बारे में थोड़ा महत्पून जानकारी ले ले लेते हैं 6 अगस्ट को दूतिय बिश्चुद के दोरान हिरोसीमा में परमानु बंबारी की सालगीर है और ये दोस्तो 25 सालगीर है इसका हिरोसीमा दिवसका 6 अगस्ट 2020 में 25 सालगीर है ब्याबा घटना 6 अगस्ट 1945 को हुई जब संजुक्त राज अमेरिका ने जापान के हिरोसीमा सहर पर लिटिल बॉय नामक एक परमानु बंब गिराया बंब का क्या नाम था लिटिल बॉय ये एक्जाम में पूछा जाता है दोस्तों लिटिल बॉय यह बं हमला 1945 में दुतिय बिश्यूद को समाप्त करने के मकसद से किया गया था इस दिन को परमानु उर्जा और परमानु हतियारों के खत्रे के बारे में सांती को बढ़ावा देने और जगरुपता फैलाने के लिए याद किया जाता है चलिए नेस्ट कोस्चन देख लेते हैं कोस्चन नमबर आठवा है हाल ही में भारती एर टेल ने भारत में कलावड कारोबार को बढ़ाने के लिए किसके साथ समझोता किया है साज़िधारी किया है तो आपका अनसर जागा उप्शन B अमेजन अमेजन के साथ साज़िधारी किया है भारती एर टेल ने भारत में कलावड कारोबार बढ़ाने के लिए भारती एर टेल के साथ चलिए महत्पुनपन जान लेते हैं भारती Airtail ने भारत में बड़े उद्ध्यम और छोटे एवं मध्यम उद्ध्यम ग्राकों को नए व्यापक Cloud Solution सेट देने के लिए Amazon Wave Services AWS के साथ भागेदारी की AWS की सहायता से Airtail Cloud AWS Cloud Practice और अन्य उत्पादों का विकास करेगा जिससे Airtail की Data Center चमता और Airtail की Network और Telecom सेवा बढ़ेगी ग्राहक एकिकरित विक्री और सहायता से लभानवित होंगे दोस्तो Airtail के अध्यच है सुनिल भारती मित्तल अचलि यह option में Amazon की बात कर लेते हैं दोस्तों और Flipkart की तो दोस्तो Amazon जिसके CEO है जेप बेजोस और Headquarter है वासिंगटन DC United States में और Flipkart दोस्तों जिसका CEO है कल्यान क्रिस्मूर्थी और Headquarter है बेंगलूरू करनाटका में आईए next question देख लेते हैं question number 9 है हाली में महराष्ट के पूर्व मुख मंतरी सिवाजी राव पाटिल निलांग गेकर का निधन कहां हुआ है तो आपका answer दाएगा option D पूने में दोस्तों महराष्ट के पूने में महराष्ट के पुर्व मुखमंत्री सिवाजी राव पाटिल निलांग गेकर का निधन हो गया। 1985 में राज्य मेडिकल कॉलेज की परिछाओं में कथित धोखादड़ी का पता लगाने के बाद बॉंबे हाई कोट ने उनके खिलाप सक्ती बरतते हुए उन्हें मुखमंत्री पत से इस्तिफा देने के लिए मजबूर किया। गरी सचिव राम डी परधान का निधन कितने वर्स की आयू में हो गया है। तो आपका एंसर जाएगा उप्षन ए, 92 वर्स, 92 साल की उम्र में इनका निधन हो गया है, यह आपके सामने है पुर्व केंदरिये गरी सचिव राम डी परधान, आईए इनके बारे महत्पुन पॉंट फोड़ा जान लेते हैं। पुर्व केंदरिये गरी सचिव राम डी परधान, 92 वर्स के कारण मुंबई में निधन हो गया। की जाच में दो सदस्य समीति का नेत्रितु किया। उन्हें 1987 में पद्म भूसन से समानित किया गया। उन्होंने असम समझवत्वे और मिजोरम सांती समझवत्वे पर अस्ताक्षर में महत्पुन भुमिका निभाई। आए आज का आखरी और लास्ट कोस्चन देख लेते हैं जो कि कोस्चन नमबर 11 है दोस्तों और महत्पुन कोस्चन भी है ये एक्जाम में आने वाला कोस्चन है। कौन सा देश महत्मा गांधी के सम्मान के लिए विशेश सिख्का बनाएगा। इस कोस्चन को अस्टार मार्क लगा लिजएगा दोस्तों कि एक कोस्चन जो है 100% एक्जाम में आएगा। मैं आपको दिखा दूगा। तो आपका एंसर जाएगा दोस्तों ऑप्शन B, ब्रिटेन। दोस्तों ब्रिटेन जो है वो महत्मा गांधी के सम्मान में एक विशेश सिख्का जारी करेगा। और ब्रिटेन के बरतमान समय में राष्टपती है बोरिस जोन्सन, ब्रिटेन का रधानी है लंडन और मुद्रा है पॉंड अश्टरलिंग। आईए ओप्शन की बात कर लेते हैं अमेरिका, जिसका रधानी है वासिंगटन DC, अमेरिकन डॉलर मुद्रा है अमेरिका के अलगा है टिए वीडियो ज़्यादा ज़्यादा जादा सेर और लाइक जरूर कीजिएगा, ज़्यादा ज़्यादा इसलिए कीजियेगा दोस्तों क्योंकि आपके साथ और भी एश्टुडेंट इसका लाव उठा सके, इतने सारे जो मैं एक्स्ट्रा बताता हूं, वह भी जान सके दोस्तो चली दोस्तो थैंक्यू अपना ख्याल रखिएगा कुरोना बारे से बचे रहिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सकाइब नहीं किये हैं तो सब्सकाइब जरूर करके जाएगा